गुड मॉनिंग चिल्डरन आज हिंदी की इसक अच्छा में हम ब्याकरन से पाठ पाँच शब्द रचना संधी के बारे में जानेंगे संधी क्या है संधी का अर्थ है मेल या जोडना या फिर जिसको हम लोग कह सकते हैं इंग्लिश में जोइनिंग कुछ सब्द आपस में मिलकर नए शब्द बनाते हैं और इस मेल में जब दो वर्ण मिलते हैं तो उनमें परिवर्तन आ जाता है दो वर्णों के मेल से जो परिवर्तन आ जाता है तब ब्याकरन में इस मेल को संधी के नाम से जाना जाता है इस प्रकार की संधियों में दो वर्नों का मेल ब्याकरन के नियम के अनुसार होता है तो यह जो मेल होता है या संधी होती है यह इस प्रकार की संधियों में जो दो वर्नों का मेल होता है यह ब्याकरन के नियम के अनुसार होता है संधी किसे कहते हैं? दो वर्नों के मेल से जो विकार या परिवर्तन हो जाता है उसे संधी कहते हैं यहाँ पर हम उसका उधारन देखेंगे हिम जोड आलय बन गया हिमालय यहाँ पर दो स्वर अ और आ का मेल है परम जोड आनन्द बन गया परमानन दो शब्द है और इससे बन गया परमानन और इन दो शब्दों में कौन-कौन से स्वर है और स्वर आ का मेल हुआ है जगत जोड नात जगन नात द्यांजन ता का द्यांजन ना से मेल हुआ है और तब बन गया है जगननात निह जोड चल बन गया निश्चल निह में विसर्ग कच्चिन है विसर्ग का ड्याजन च्छा से मेल हुआ है और तब बन गया है निश्चल इन उधारनों में आपने देखा कि वर्नों के मेल इस प्रकार हुए है आईए देखते हैं इसको समझेंगे बहुत महत्वपूर पाठाया आगी कक्छाओं में आपको बहुत कुछ युगदान मिलेगा अगर आप इसे कक्छा छह में सीख जाते हैं तो स्वर जोड स्वर कहते हैं इसे स्वर संधी ब्यांजन जोड ब्यांजन ब्यांजन की संधी या ब्यांजन संधी बिसर्ग जोड ब्यांजन बिसर्ग की संधी तो यहां स्वर की संधी हुई है दूसरे वाले शब्दों में ब्यांजन का ब्यांजन की संधी हुई है और तीसरे मेलों के अधार पर संधी के मुख्या तीन भेद हैं स्वर संधी ब्यांजन संधी और विसर्ग संधी आप अपनी पुस्तक में इन्हें समझ लें एक बार पढ़ें और समझने का प्रयास करें उसके बाद हम लोग आगे जाएंगे आईए देखते हैं स्वर संधी किसे कहते हैं स्वर का मेल स्वर के साथ होने पर जब विकार उत्पन होता है तब इस मेल को स्वर संधी कहते हैं स्वर का मेल स्वर के साथ होने पर जब विकार या परिवर्तन उत्पन होता है तब इसे स्वर संधी कहा जाता है स्वर संधी के 5 भेद होते हैं दीर्ग संधी, गुण संधी, यण संधी, वृधी संधी और आयादी संधी हम लोग एक-एक करके इन सभी संधियों के बारे में जानेंगे स्वर्ण संधी के जितने भी रूप है उनको हम लोग एक-एक करके जानेंगे इससे पहले आप एक बार अपनी पाठ्या पुस्तक से इसे पढ़ ले संधी की जो परिभासा है उसे याद कर लें उसे समझ लें शब्दों को देखें और उसके बाद हम लोग स्वर्ण संधी के जो भी प्रकार है उसमें आगे बढ़ेंगे